तो यह पैसे तुम लोगों ने पढ़ी लिए है जो उसके फुरा से डिसकस करते हैं किस-किस ने पैसे पुरा पढ़ी लिया? अरे भई आपको दस नर्ट पहले मिल गया थे किस ने पढ़ी पुरा पैसे? जेकिये है, पुरी क्लास में पाके तुम्में पढ़ी है वे लिए पढ़ने का वाद क्या समझना है? यह पैसे पढ़कर तुम्हें क्या इंफोर्मेशन मे लिए? क्या जानकारी मे लिए? जादा बट नहीं रिदिंग है और लिस्निंग है ये इंपुट होता है और speaking और writing जो तब output होता है तो जो हमारे पास already information है अगर हो में किसी के ताँ share करनी है किसी को देनी है तो उसके लिए हमें speaking और writing कर भी उसका ना पड़ता है ठीक है लिकिन जो बाहर की information है अगर हमें अपने पास लानी है तो फिर उसे हमें listening और reading करने पड़ते है तो अगर तुमने ये पैसेज पड़ा है reading की ये संसें पैसेज की तो इसका मदोभी must have gathered some information तो क्या information तुम्हें इसको पढ़ने के बाद मिली मैं ये जानना चाहिए अगर पढ़ने का तुम्हें क्या समझ में आया है अगर फिर से पैसेज को पढ़ो और देखो उसमें क्या concrete information है जो अगर कोई तुम्हें पूछे ये पढ़के तुम्हें क्या पता चला तुम क्या बताओगे बता बेटा तुम्हें स्टार के मिली में पता है कि अगर उसके सर्वाइब करता है या उसकी अगर स्टार कैस सर्वाइब करता है होता क्या हक近ší पर उसके सर्वाइब के लिए क्या क्या में हिसके सर्वाइब आज से लेटर दबता है इसके बाद तो टोट जाता है बाद वाद बाद बाद चबता है नहीं तो में तो प्राइचल था पीछे बटा पढ़िया पूरा पैसल देटा पूरा पैसल पढ़िया रही नहीं है कि अब बढ़िया है कि अब बढ़िया तो पता है कि याद नहीं है कि इसके पास असाइन्मेंटे नहीं है अब तब से बैठे क्या करना फिर दो उसको से लो है ऐसे गोवर गनेंट है तो मता बड़ा यह सिर्फ ऐसे परके क्या सब्सक्राइब तो में इसको अब बढ़िया है उसकी और्बिटिंग में जो प्लाइट से उन पे क्या असर पढ़ रहती है उसे जो इनर वाले प्लाइट सा वो तो जड़ देंगी लेकिन जो जुपिटर उन पर बहुत काम असर पड़ेगा उसके बाद जब वो वाइड आफ हो जाएगा तो जो प्लाइट पानी करते ही करते हैं उनका सर्वेवल का सांसे जड़े है जिसमें हमने जुपिटर के मून के एक्जामबल को लेकर बात करी है तब भी थोड़ा क्लियर है उसको कि उसने कुछ पढ़ा है तो क्या इंफर्मेशन मिलिए एक अपनी आउप्लाइन बना पाई हालांकि बहुत क्लियर नहीं है लेकिन फिल भी है एक आउप्लाइन तो हमारे दिमाग ने बनाई है कि यह पढ़ने के बाद में यह है मनतब basic इस परफस पढ़ने का यह है एक तरिका एक तरिका यह कि हनेसी ठाप लिया आगे बढ़ते चलेगा बनाइन फूरी चलेगा लुझा से नध करें कि yılियूर हम यह कि उसलिये पढ़ते हैं कि फिसने लिखा है उससने का हम आचा तो सही यूज कर भाएं यह तो नहीं होता हमने पढ़ा बूल गये अब जैसे हम स्कूल पर ने पढ़ते थे तो हम बुली गे तो पढ़ने का खाता हुआ था हम पर नई बाते सीखने पूंप नहीं जानकारिया मिली कुछ नए कॉंसेप्स मिले कुछ नई सब्सक्राइब करें तो अब कभी तो अभी जब पढ़े उस इंफर्मेशन की तो हम उसका यूज करके अपना अब अब बला करते हैं अब अदेल हम बुल गए, हमने रेडिंग के उसका रदम बुल गए, हमने पढ़ के लिया हूँ, तो ऐसे तो फैदा नहीं है, तो यह जो पूछ के न, बस परपस देना चाहता हूँ, कि when you are reading something, you must have some purpose in your mind, that you are reading it for this, मैं अगर्ट रहता हूँ, कि यह मैं पहले से पदा रहता हूँ, इसके बार मुझे से पूछा जाएगा, तो मुझे लगचा कि तुमने से जयाता बैच्च पतह पते, बड़ पहले तुम्हारे दिमाग में था नहीं, कि हम तो कुछ पूछ भी लिया जाएगा। तुमने सोचा वह पढ़ने की फर्मेंटी करनी अपना पढ़ी के एलास्तक आगे लेकिन अगर यह तुम्हें पता रहे कि नहीं तो हम पढ़ रहे हैं यह कोई हमसे पूछ भी देगा कि क्या पढ़ा है ठीक है क्या जानकारी मिली तो अगर अगर हमारे दिवा में पहले से पर वेनर सन एंकर्स इस डेफ दो इन अब फाइब बिलियन इयर्स कि जब हमारा सन अब देखो यह फूचर टेंस है अभी देज़ जिए तुम लोग सीखोगे जो नए बच्चे मुशाद हो सकता दिखका तो जो सबॉडिने प्लॉज प्रिजेंट टेंस लिखा होता है तो इस जो इवेंट है जिसको हम वेन प्लॉज में लिख रहे हैं यह इवेंट अभी का नहीं है फूचर का है हम कहा रहेंगे जब हमारा जो सन है ठीक है हमारा सन ता मतलब क्या मान रहे हो और जी सन है किसने का नो तुननों का और सन नहीं है सन क्या होता है सन क्या होता है सन क्या हो भाई जाते हैं:" आज हां राधा, मैशि के जाएं?" प्रोपर होता है यह नहीं हाँ समय को जो लगो नहीं करता है तो इसके आसपास में स्प्लाइट मूवर करते हैं जिसका अपने को अपने को सब्सक्राइब तो ये शन वता Sun is a kind of star, एक ऐसा star जो जिसका solar system हो, इसके planets इसके around move करते हम orbit में, ठीक है, तो ऐसा थोड़ी कि जो हमारा solar system है, उस ही में sun है, ऐसे तो बहुत से solar systems है पूरे universe में, so there are millions of suns, तो sun जो होता है, यह proper नहीं है, common normal होता है, जो हम अपने solar system में बात कर रहे होते हैं, तब तो sun को आप proper मात रखे हो, कि हमारे solar system में एक ही sun है, but there are millions of suns in the whole universe, तो जो our sun लिखा रहे हैं, तो our sun का मतलब यह ही है, कि हमारे solar system का हमारा sun है, जिस से हमारे planet earth पे energy हमें में किलके, अब हम कहरेंगे, जो हमारा sun है, जब यह अपने death close में पहुचेगा, entry करेगा, close का मतलब pains होता है, death, और in about 5 billion years, मतलब 5 billion years, 5 billion years कितना होगा, वैसे अगर हम अपने इंदी के जो, इंडियन जो numbering होता है, उसके जाफ्त करें तो, 1 billion कितना होता है, 100 billion, 1000 billion कितना होता है, जो पांसो करोड बाद में जब हमारा sun जो है, वो अपनी death close पहुचेगा, मतलब जो उपने end के पास आजाएगा, ठीक है, it will incinerate our planet, incinerate का मतलब होता है, burn up कर देना किसी चीज़ को, पूरा जला के destroy कर देना, मतलब एक तो जला देना, और एक जला के पूरा destroy ही कर देना, तो incinerate कर देना मतलब होता है, पूरा जला के nest कर देना, जैसे तुम लोगो ने देखा हो गई है, यहां पर होता है, क्या ना होता है, जैसे जो गारवेज होता है, कूड़ा होता है, तो यह जो बहुती है, यह मतलब अपने setup होते हैं, तो वहां पर पूरे को क्या कर देते हैं, incinerate, incinerators, machines होती है, उनके अंदर डालो, पूरा जला के राह कर देता है, ठीक है, पूरा होता है, जो भी रुटा, भी रुटा यहां पर है उसका बड़ा अच्छा ना है, पो इते हमार्टि मुद्ध कर लाइए, पूरेगा नमगी, क्या दिर गपलप के बास में? तो पर क्या है उसका सम्चान करें नहीं है तो पता नहीं होगा है तो वहां पर भी ऐसे सिस्टम में डेफ बादी जो होती है उपके लिए वो क्रमेडोरियां में इलेक्रोनिक वालते हैं वह ऐसे लोगते इंसने बाड़ी कर देते हैं तो खैर जब हमारा सन जो है वो अपने डेफ रोज में पहुंच जाएगा 500 क्रोड बाद साल बाद तो यह हमारे प्लैनेट को जला कर नस्ट कर देगा मंदो हमारे प्लैनेट कर देगा मंदो अर्थ और फिर उसके बाद में इंसनेट करने काद हमारे प्लैनेट को फिर यह क्लाप्स हो जाएगा इंपर का मतलो समझते हैं क्या होता है प्लैक क्या मतलने मतल प्लैक क्लिळाते हैं जयसे घंडर बनके रहेगा एंष्मोलों जलता ना इंटं incentiv फ़ेशव सब्सक्ति के बहा हमें करदेण हो जाता हैं सब्सक्राइब तो फिर यह एक देर्ट अंबर में कॉलाप्स हुजाएगा और जिसको जाना जाता है, नो ने टो वाइट लाइट अब तो प्र उसे स्टेप्टो वाइट आफ भाईट आफ को अगल भाईट आफ मन जाएगा उस्वार इतनी हीट होगे है, कुछ नहीं जाएगी अब हमारा जो प्लैनेट है यह मंदब पते हैं कि जब आप रेइडिंग करते हो तो आपको थोड़ी से देश दूने के ना जानकारी होनी चाहिए और जिस अवस्ता में तुम लोग को तुम लोग के बंदब इस तना पड़े लिखे तो तुम से यह उम्मिद होती कि लिए ब है बढ़ती फेट और मोर डिस्टेंट हम अब जैसे हमारा सलय सिस्टम है तो हमारे सीस्टम में संके निरिस्ट कर दो हूं ब्रहे यह उसके लार्ण है उसकर आते हैं त Againsthat सटो अब यह आपके यहां पर गहरा बत्तब फेटों दिस्टेंट लिस्टेंट सो नहीं आता है अर्फ जो है वह सथ प्लेट्स में आता है तो हम्में तो उपर बताई देगे कि जो आर्फ है उसको तो यह इसिल्रेट आपकर देगा तो जलागी तो जैसे यह इसकर आपकर मै टीक है is less clear उनका क्या होगा फेट का मतलब समझ भृटागा किसमत destiny ठीक है हमारा तो confirm है के हमारा जो आर्थ है वो तो यह destroy करी देगा जला ही देगा लेकिन जो दूर वाले प्रैनेट्स है Jupiter है सैटान है उनका जो फेट है ना उनकी जो भागय है उनका क्या होगा that is less clear लेस्ट परफ पन्डाव मेंगने का नाम होगा खाल यहीं होगा ओपसेंट फ्रीज्ट प्रिवीव ऑफ ऑर सोलर सिस्टम्स आफ्टर लाइग तो एक मतलब कोई जर्नल है नाम का उसके रिसेंट एडिशन में क्या हुआ है एस्ट्रो नॉमर्स प्राण होता है एक मिनट एक सबसे पीछे वेटा वो बच्छा एस्ट्रो नॉमर्स यह मैं यह कई बार वर्ट जो होते हैं आपके उसमें यह ए ट्रोड चेंट भड़ा नहीं में आपके एस्ट्रो नॉमर्स एक मित परें जल्डीे सीट है आग कर्णा सबसेंट ही परीका है आख मान बच्छक हले अं इस्ट्रो नॉम संस्ट्रो नोम नितुरिशन कंद्ता है एक मिला प्डिए लून कुसा मौना नहीं, हाँ? अश्टरो नमर, वर नहीं सुख़एंगी? वर पोर में गषु, दृटिय थांगी? छोप्तिय भारेद नहींती है, हैं अश्टैंगी तो यह कहां? लून का हिरे लून कहां? वर लून का सुख़एंगी का सुख़एंगी? इंदे में क्या गहते हैं? आज दिया किए ज्योगसी एंदे में क्या किए देखल। जोगसी नहीं होता है। मैं जोगसी बताते हैं ठीकए यह वह होगया रहेंसमस बार थिंट करेंक साइन से होता है, लेकर नहीं समय खगना काम द्यादा होता है ऐस्ट्रानॉट वर्ण्पोड एक एक धंपल देना निलामस्ट्थाउंग नर्ट करने चावा बलकोना चावा अपके तने बार रखते हैंसरे हो बोलेगा और वो सुनेता भी लिए अपस निया सब्सक्राइब और अवी तो जैप बेजा उस लिए गूमा या नहीं गूमा आपके ज्यादा नहीं गया बस वो घाटिक जो जो वो क्या होती है वो आउटकर रिफ्मस पेर तक है गया वह इसे बागा है आईयम याद동 तो आदमिं क्याय कर लिया तुम है कल लोग हम लोगा तो इस पैस अफाल में कि डिनकर पास जादा पैस आँद रते हैं टिक्ट म॥ेlex के र हे रहते हैं किसी चाहता हूत Всё तो इसी के बिचला जाता है वहां बनार आणराण जाता है खाने के खर्षे होते नहीं है आने जाने किराय देखना पूर्थ अर उसके पाद इतना पैसा विस्वेस नहीं चले गए करता है तो यह एस्तरों नोर गया का लिया लिच्ट उसमें ऑद सब्सक्राइब जो जो अभू ने तोला ऑब्जर्विंग एक टैनलाइजिं प्रिविउ ओफ और इन स्वेस्टम् सफट्रा आप कि हमारा जो solar system में उसकी जो afterlife होगी, मतलब जो अन्त होगा इसका, उसके बात क्या होगा, उसका उन्होंने बताए कि उन्होंने बताए कि उन्होंने अब्ज़र के है, tantalizing preview, tantalizing जो word है ना, इसका मतलब होता है tentative, something which is unfounded, unproven, कुछ ऐसा जो proven नहीं है, ठीक है, speculative है, मतलब वो thirdical है, तो उन्होंने tantalizing preview, preview समझ भा रहा हो, preview का अनल जो क्या होता है, pre image जलख, ठीक है, तो उन्होंने हमारा जो solar system इसकी after light के जलख, जो है, वो tantative है, मतलब, ठीक है, उसको उन्होंने उप्जर्व करने को रिपोर्ट किया, उन्होंने उप्जर्व किया है, कि हमारा जो solar अब उन्होंने का है कि जूपिटर साइज का प्लैनेट जो है ऑर्बिट कर रहा होगा वाइट डौफ को 6500 लाइट येर्स के बाद यहां से मतलब आज जहां है वहां से ठीक है यह लिखा भी इससे आप जान भी सकतर प्लैस की बाद वर यह तो 6500 साल प्रकास वर्स यहां से दूर जहां हम है जहां पर नुवारा प्लैनेट है यहां से 6500 लाइट येर्स दूर कहीं पर ठीक है एक वाइट आफ है ठीक है और उसके आसपास उसके ओर्बिट में एक जुक्तर साइस प्लैनेट जो है वो अर्बिट कर रहा है तो यह उन्होंने मतलब जो एस्ट्रोमर्स है जिन्होंने रिपोर्ट लिखे उन्होंने यह हमारी आफ्टर लाइफ मतलब कंसीडर की जो हमारा सोलर सिस्टम है इसका भी यह होगा जो यहां से 6500 प्रकास वर्स इसका जो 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 नहीं है नूँज तो अब प्लैनेट का नाम है जो जिसको यह बता रहे हैं और लाइकर यहां से 6500 प्रकासस वर्स दूर जो जो उसने वाइट्वाफ को औरबिट कर रहा है तो उसका नाम उनोंने यह रखा प्लैनेट का दि प्लैने अक है टो जो जो अर्बिट कारय हैslंट। जो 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 प्लैनेट dat discovery not only offers a glimpse into our cosmic future but also इसे ना केवल हमें जो हमारा कॉस्मिक फ्यूचर है उसकी छलक मिलती है कि हमारा फ्यूचर क्या होगा जब सान हमारा खतम होने का जाएगा तब वो तो जलक्तों में मिलती है बट अलसो लेकिन साथ ही साथ में रेज इस पॉसिविलिटी रेज का मतलब क्या होता है इंक्रीज पॉसिविलिटी और यह संभावना भी बढ़ाती है किस से संभावना यह उनकी स्टेडी जो हो संभावना बढ़ाती है किस संभावना बढ़ात लेकिन इससे हमें यह उम्मीद जगती है इससे सम्हावना बढ़ती है कि नहीं कि जो death of their stars है उसको भी planets जो है या उनको जो life है जो survive कर जाएंगे उसके बाद वो उसको endure कर सकते हैं वादो उसके बाद भी जिन्दा रह सकते हैं वादो उनके survival के chances हैं आफ्टर सर्चिंग फोर इट्स वोश्ट स्टार ब्लैक मैंन एंड इस कोलीग्स कंक्लूड़ग वाद रिखें तो आफ्टर सर्चिंग फोर इट्स वोश्ट था अब जैसे इन लोगों ने कहा कि वह जो प्लैनेट है जिसका नाम लिखा हुआ एम ओ वगर्ण है इन्होंने तो पता रगा लिया लेकिन फिरिह क्या करतेरे कई साल तर उसका पर उसकास बश्च दॉंडते रहें कि वह अबर एक कलैनेट हें तो यह इस स्टम में का सन्त में ब्लैकमेन इनेसअ क्लीक्स कि causal commune का मतलब या पर इसक है तो उन्होंने फिर यह कंक्लूजन उन्होंने यह मतलब इन इसकरस निकाला कि it was orbiting a white war इट का मतलब क्या वो जब प्लानेट यूप्टर light यूप्टर sasize का प्लानेट कि वो जो प्लानेट था यह orbit कर रहा था एक white war ठीक है, that is 2 fend to directly observe और वो white war वो इतना फेंट ना मदला समझ पा रहे हैं थीमा, मद्दम, ठीक है, वो इतना फेंट था, उसकी लाइट इतनी मदला फेंट थी, क्योंकि खतम हो चुका है स्टार था, ठीक है, कि उसको directly observe करना मुझकिल था, ठीक है, हाँ, जा मसला हाँ, उसकी जास वह भागी है, उसे के सिमिलर का मतलब हमारे सोले सिस्टम का भी वही होगा, जो उसका है, उस प्लेनेट का है, थे सन बिकाम बाइट आव बन जाएगा, 500 क करो शालबाद, इनर प्लेने उस इनरोब में अंगल्फ कर लेगा, उनको इनसिनरेट क करते हैं वो खतम हो जाएंगे अर्थ वगे रहेंगे सब एंड वाइडर ओर्विट प्लैनेट्स लाइक जूप्टर शैटन विल सर्वाइड और जिन प्लैनेट्स का ओर्विट वाइड मंदब जहां बड़ा है जो संसे दूरीप बनाया रखते हैं संके मंदब रहें से काफ रहें सेच्ट हरें टरैनेट्स लाइड वाइड मंदब आकशनी वाइड गर्विटी आपे अर्टार शैट्स के नंचेनेट जीया मंदब एड के जाएं यह जूटीन दूर्थ जाना ऐं लाइड को पर्दूस में तो बहुता है जाना हो ए बासे है दिया होता है इडे का मत तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर इसका मतलब जुख जाना, हार मान लेना यह नहीं है, यहां पर इसका मतलब है प्रोड्यूस ठीक है? The discovery can yield insights about the search for extraterrestrial life और यह जो खोज है यह हमें insight का मतलब समझ, जानकारी दे सकती है, किस वारे में about the search for extraterrestrial life पर यह जो एक्साटर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइस्टर्राइ खीज़ संनिवास तो और किस चीज़ के बारे में हम इंसाइट देती है about the potential habitability of white wall systems जो white wall systems हैं उनके बारे में कि वहाँ पर भी मदलब ढ़हा जा सकता है वहाँ पर भी habitat हो सकता है वहाँ पर भी survival हो सकता है उसके आत दिखिए कि लीजा क्या नाम है यह भी लीजा काल टेनेगर डिरेक्टर अफ तर काल साइगन इंस्टिटुट ऑफ कॉर्णल युनिवर्स्टी युएस है सज़ेस्टेट मलद यह कोई इस्टो नमर पखेर होंगी कॉर्णल युनिवर्स्टी में ठीक है युएस में उन्होंने कुछ सारे नहीं कुछ लाइट बेरिंग स्टार सिस्टम्स ऐसे स्टार सिस्टम्स या स्टार सिस्टम्स का मतलब आप सोलर सिस्टम्स ऐसे सोलर सिस्टम्स जहां पर जीवन है जो लाइफ को बेर करते हैं जैसे हमारा है हमारा सोलर सिस्टम में इसमें भी लाइफ है आर्थ के बारे में उन्हों ने यह सजेस्ट किया है कि ऐसे सिस्टम माइट इवन एक्सपिरियेंस वर्ड सी कॉल अ सेकेंड जैसेज़ का मतलब क्या होता है तो उन्होंने कहा कि जो कुछ सारे नहीं सम वर्ड लिखा हुए ध्यान देना सम लाइफ यह टैज सली तो फौन देनेंगी गेसे पहला ना बनका किया कि अपनाद समुकूयता सार्सिस्टम है वह एक्स्पिरेंस्ट वर्ड से नहीं के लूंध हूरे खक्ट इजिस अंधों यह चाहिए विदिो कूस neighbor प्राणी जीवत प्राणी जैसे इंसान है ठीक है मचलिया है पक्षी है यह सब मतलब जिसके अंदेर जीवन है और गनिक ठीक है तो उन्होंने बताए कि इसमें क्या होगा कि नए जो और इंजिम्स हैं वो एमर्ज हो जाएंगे एमर्ज का मतलब पैदा हो जाएंगे प्रभा तो उसके बाद में जिसके सोलर सिस्टम में वो उसका कनफिग्रेशन फिर से पहले जैसा रहा होगा फिर उसका रिकैलिपरेरेशन वह दौर दो और नए तरीके से तो उसमें क्या हो सकता है कि कुछ ऐसे और इंजिम्स हो सकते हैं जो नए एमर्ज हो जाएंगे उस नहीं रह सकती है लेकिन फॉंचन जो सकती है this study is exciting because it adds to the growing evidence that planets can survive the death of their star और यह उनकी study है लीजा जी की ठीक है यह वड़ी exciting है मतलब romance है क्यों है यह because it adds to the growing evidence क्योंकि यह बढ़ते हुए evidence में और मतलब evidence को फुकता कर देती है add to the growing evidence का मतलब सबूत को और फुकता कर देती है कि सबूत को सबूत यह है that planets can survive the death of their stars कि जो planets है वो अपने star की death को survive कर सकते हैं मतलब अगर उनका star है वो dead भी हो जाय तब भी planet survive कर सकती है इसको वो साबित करती है which leads to intriguing questions about the future of the cosmos ठीक है जो की जो की जो evidence है जो की leads to intriguing questions intriguing का मतलब होता है something which makes you think कुछ ऐसा जो आपको सोचने के लिए मजबूर करें मतलब thought provoking thought provoking जो आपको provoke करेंगे आप सोचो सोचने के लिए आपको मजबूर करें which leads to interviewing questions जिससे की हमें questions मिलते हैं जो हमें questions की तरफ लेका जाती है हमें सोचने के लिए theory हमें मजबूर करते हैं ठीक है आगे रखते है कॉल्टेनेगर कॉल्टेनेगर ने ये बाते सारी कहीं होगी who was part of the team और यह जो astronomer है who was part of the team यह उस team का हिस्सा थे किस team का that discovered the planet जिसने वो planet जो यहां से 6500 लाइके दूर है उसको discover कि यह उसी team का हिस्सा है if planets can survive the death of the stars अगर जो planets है वो अपने star की death के बाद भी survive कर सकते हैं can life as well तो क्या जीवन भी कर सकते हैं यह तो एक तरीके से confirm आना जा रहा है ठीक है कि अगर कोई solar system है उसका star जो है वो dead हो जाए प्लैनेट्स हैं कुछ planets जो दूर के orbit में होते हैं वो survive कर जाते हैं तो हम पूछ रहें कि अगर प्लैनेट्स survive कर जाते हैं तो क्या life भी survive बर सकती है can life as well यह question tag बन गया ठीक है he wonders वो ऐसा सोचते हैं Lisa नाम से तो लग रहा था यह mail होना चाहिए लेकिन आपर प्रणाम तो ही यूजकर दिया Lisa नाम तो ladies का होता है generally spider man movie में भी तो ओती हो Lisa बता नहीं बाई फिदेशों में क्या क्या हो रहा है India में भी हो रहा है India में भी तो रहा है वह से नाम होते हैं मैलाओं की पॉलों के में एकसा में आ सायरा, ऐको वादयों आजîtreी काओ सरोल अगरा में बहुत नाम ऐसे होते हैं ए कласт format बाद में लिए हें है ऐसे यह ना बाद में जो सही लिपाद है कोर लेका होता तभी बता चल पाता है नहीं तो नाम के दॉप जाने ही नहीं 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 सताथ है कि फार उन पातातार्फ एक दोनों महां नहीं ही नहीं नहीं नम समय बशाया सुमह नहीं वहलीक नग Ao झालव जायी से लगा सके कुछ बडाय बाह साने तुम नहीं कि कुछ पल्राइ को बाळा दलिएन पॉड़ दीवित ओनी है ज़ंगा गलाँ को सेता हों महिलाओं को पुरुस बनने का कुफ़ार चड़ा है वो बाल भान नहीं रिखने कटा देती हैं पुरुसों वाले कपड़े बहनती है पुरुसों को महिलाओं बनने का कुफ़ार चड़ा है वो बाल बड़े लंबे लंगे रख लेते हैं महिलामवले कबड़े पहन लेते हैं, गलाज वगएर होने हैं देखी है, गल्यू भाई सित्या सा कली वे, मतलब बात हैं कलीव भनी आते हम कहां पढ़े हम बात करें ही विद्रस्तरण अपर गल्ती से ही लिखा है यह पाता नहीं है पूरीछ क्या मसला है तो ही वंदर सोचते हैं कि अगर यह कंफार्म है कि जो प्लैनेट्स हैं वो सर्वाइब कर सकते हैं अपने संगी डेथ को तो क्या लाइफ भी कर सकती है मतलब ऐसा सोचा जा रहा है वो लोग विचार करें इस तो आगे बढ़ते हैं डाइंग स्टार्स स्प्यू आउट हमफूर्ड रेडियेशन एस दे ग्रो इंट फेस कॉल्ड रेड जाइंट्स और इंट्रूद्स तर्बूलेंस इन देर सिस्टम्स ताइट कूद अब्लिट्रेट लाइफ सढ़ चार हम तो मरता हो स्टारेट मातिं स्टार प्लिक है इसा स्टार जो अपनी एंड स्टेज में पहँंच गिए और थैसropolी क्या गता है इस्ट्रू आउट करता है इस प्लिट करकू करना शीओ कि माषए ए हैं corrosजर माफे सब्सक्राइब बहुत खतरना रुक्सान दायक रेडियसन इस प्रोट गरता है जिस फेस को का जाता है जब वह रेट जाइन अवस्ता में जाता है तो बहुत खतरना करता है तो बहुत खेसा सब्सक्राइब रेडियसन जोता हुआ यस प्रोट करता है थेक है एंड इंट्रोडूस टर्बूरंस इंडेर शिस्टम्स और अपने शिस्टम में एक टर्बूर्स इंड शिप्रोड्यूर्डिनस का मतहरा समझता है अप्राट हुआ को मोशन अबवे और वो जो harmful radiation है, और वो जो turbulence है, वो क्या कर सकता है, can obliterate life, obliterate का मतलब समझते हो, destroy, ठीक है, जो की G1 का समाप्त कर सकती है, मतलब वो जो turbulence होती है, और वो radiation harmful होता है, वो G1 को nest कर सकता है, however, फिल भी, there are some speculative scenarios, speculative का मतलब theoretical, not proven, ठीक है, बट theoretical, तो जैसे यह उपर टर्म लिखाना है, tantalizing, तो tantalizing वो speculative लगोगा, आप सहमानी है, speculative आपलो something which is theoretically established but not proven, तो आप इसमें कहले है, there are some speculative scenarios, कुछ speculative scenarios भी है, that might preserve the habitability of wide-off systems, जो की wide-off systems की habitability को preserve कर सकते है, habitability का मतलब होता है कि habitat होना, जहां पर लोग रह पाएं, जहां पर जीव जन्तु रह पाएं, survive कर पाएं, ठीक है, क्या है, वो speculative scenarios वो अगले पर में आपको समझाए गया, there are a lot of things that have to go right, life के survival की लिए, बहुस सी चीज़े है जिनको सही होना पड़ेगा, मतलब की life survive को कर सकती है, ठीक है, तो आप system में, लेकिन उसके लिए बहुस सी चीज़े जो होनी जी, जैसे उन्हे होना है, जैसे कि one of the researchers imagines a planet distance from a red giant star that then moves inward after the star becomes a white-off and retains enough water to potentially be able to live, when the star turns into a white-off, अब देखें, इन्हें एक scenario दिया है कि जी scenario में life survive कर सकती है और white-off system habitat हो सकते हैं, क्या, researchers ने यह मतलब researches में से किसी एक ने imagine किया है, एक ऐसा planet, ठीक है, distinct from a red giant star, जो red giant star से दूर है, फिर उसके आप क्या होता है, then moves inward, फिर बात में क्या होता है, जब red giant face खतम हो जाता है, तो उसके बात में फिर वो क्या करता है, और बीट में अंदर आ जाता है, पहले दूर होता है, जिससे कि वो radiation से बच जाए, लेकिन बात में, then moves inward, फिर वो अंदर आ जाता है, और बीट में, and returns, and of water, और पर्याप्त जो जल है, वो भी return कर लेता है, कि मतलब ऐसा नहीं हो का, इरडियेशन के होज़े से उसका जो water है, वो सारा evaporate हो जाए, ठीक है, तो उसका water भी वो return कर लेता है, प्लैनेट अपने उपर, किसलिए? To potentially be a place, जिससे कि वो एक ऐसा potential place बन पाए, जीवन के लिए, जहां पर जीना संबब हो, तो मतलब यह एक scenario है, कि अगर ऐसा हो जाए, कि कोई जो एक planet है, जो giant face में sun से या star से दूर हो, लेकिन जब वो अपना giant face जो है, उसको जब वो sun पार करके white dwarf बन जाए, तब वो planet उसके पास आ जाए, मतलब inner orbits में आ जाए, और उस planet पे पानी हो, जिससे की जीवन को वहां पर survive कर पाए, ठीक है? तो ऐसा possible है कि life जो है, वो white dwarf system में भी survive कर जाए, मतलब यह scenario है, imagination है, अगर ऐसा हो जाएगा, तो फिर life बच सकती है, लेकिन अब ऐसा ना हो, पता चले कि वो inward आई ना पाए, planet ठीक है, या पता चले कि inward आ जाए लेकिन उसको वाटर ही ना रहे, तो मतलब यह scenario है, imaginary scenario होता है, speculations है, क्योंकि जो white dwarf होते हैं, जैसे कोई संजब होता, white dwarf बन जाता है, तो बहुत size में छोटा हो जाता है, और dim हो जाता है, मतलब उसमें उसनी brightness, उसनी heat नहीं रहती है, such a planet would have to be in a very close orbit, तो यह जो planet है जिसके बारे में imagination कर रहे हैं कि वो outer orbit से inner orbit में आ जाए ऐसे planet को would have to be in a very close orbit उसको उस white dwarf के बहुत close orbit में होना पड़ेगा क्यों होना पड़ेगा? वो liquid water to exist जिससे की water liquid form में exist कर पाए अब पास में होने से कैसे liquid form में exist कर लेगा water? इसको इन फिलेगी और अगर inner outer orbit में रहेगा दूर रहेगा तो इस water solid हो जाएगा जम जाएगा, freeze हो जाएगा तो frozen water तो life fully muskill कर देगा ठीक है तो यह सब imagination है कि चुंकि जो white dwarf होते हैं वो small में बहुत size होते हैं dim मतलब size में बहुत small होते हैं dim होते हैं तो इसलिए कि जो planet है जिसके बार में imagination कर रहे हैं इसको उस white dwarf sun के बहुत pass होना पड़ेगा बहुत pass के orbit में होना पड़ेगा जिससे कि जो उस पे water है वो liquid former है दूर रहेगा तो फिर वो coldly की वेज़न से freeze हो जाएगा However, if life will emerge होना world like Jupiter, Moon, Europa अब हम कह रहे हैं कि अगर life मालो imagination है अगर life को emerge होना हो ठीक है विकसे तो होना हो जैसे Jupiter का जो moon है ठीक है, Europa उस पे इस तरीके के मतलब जगे पर अगर life को होना हो to which might contain a sub-surface ocean जहाँ पर एक sub-surface ocean sub-surface ocean आप मंदर समझ पा रहे हो surface के नीचे ocean जैसे यह जमीन है ठीक है, उपर solid surface है ठीक और उसके नीचे ocean है ocean है जिसमें currents बहती है ठीक है धारे बहती है तो which might contain जिसमें हो सकती है जब एरोपा के बारे में बाते बताई जारीगी हो जो एरोपा है Jupiter का moon उस पे ऐसा हो सकता है container sub-surface ocean क्यों हो सकता वहाँ surface के नीचे को ocean हो warmed by Jupiter's tidal forces और Jupiter की tidal forces है उन्होंने वु शोर्षन को गर्म कर रखा हो जिसकी वाज़े से water liquid form है हो और life view हो पर survive कर सकती हो ठीक है it could potentially survive better greater distance from the star ठीक है अब यहाँ पर एक चित यहां से देखना यह तो उन्हें पहले if clause लिखी थे ना if life world to emersonal world like Jupiter's moon Europa यह तो if clause है इसके result clause यहां से लिखी है it could potentially survive और यह जो बीच में पूरा लिखा था which might contain a sub-surface ocean warmed by Jupiter's tidal forces यह पूरी clause adjective है और यह description है Jupiter's moon Europa का ठीक है तो वो बीच में लिखेगे additional information है main information जो है वो अफ्सुल होती है it could potentially survive at a greater distance from the star तो अगर जो Jupiter का moon Europa है इस पे life to emerge करना हो इस जैसी मतलब जगे पर जहां पर sub-surface ocean हो सकते हैं ठीक है hot water के साथ में तो फिर कहा है it could potentially survive at a greater distance from the star तो जो star है उससे ज्यादा दूरी पर भी life survive कर सकती है यूरोपा है जहां पर sub-surface ocean है जिसको वहां की tidal forces जो है वो गर्म रखनी है तो अगर इस तरीके का scenario इस तरीके की situation अगर possible हो यह सब इमेजिनेशन है तो फिर जो वाइट वाफ system है उससे दूर जो orbit मनदब उसके दूर के orbit में planets है उन पर भी life possible है अगर यह वाला सीनो sub-surface ocean हो और जिसको tidal forces जो है वो heat देती हो if humanity is somehow still around in 5 billion years अब conclusion पर आगे हम लोग passes के अब हम कहने if humanity is somehow still around in 5 billion years अब मान लोग इस किसी तरीके से अभी तो यह तो पांसो करोड़ साल दूर की बात हो नहीं तो हो सकता है तब तक life ही ना बचे ऐसी destroy हो जाए यह pollution है climate changes है nuclear weapons है ठीक है यह कोई aliens का invasion हो जाए तो पता जले 30 जित तब तक बचे ही ना उतने साल तक होड़ी life ही ना बचे तब तो यह सब पढ़ने बढ़ाने का कोई पायदे नहीं है लेकिन अब हम कह रहे हैं कि अगर somehow मालो किसी तरीके से हम माल लें कि किसी तरीके से 500 करोड साल बात भी जीवन होगा मतलब इंसान होंगे जीवन होगा ठीक है वो सेन में क्या होगा we would probably have a better chance of surviving the sun's red giant phase on a moon of Jupiter than owner तो अगर 500 करोड साल बात भी लाइफ रहे प्रत्वी पर और हमारा जीवन नस्टना हो किसी वज़े से तो फिर हमारे जीवित रहने के जो चांसे हैं बहतर चांसे जो हैं वो कहां होंगे Jupiter के Moon एरोपा बिना की अर्थ पर क्योंकि जाते हैं इनर और विट में हम तो जाएंगे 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 तो अगर Humanity तब तक बच जाया और जीवन तब तक बच जाया 500 कारोड सालों तक बना रहे जीवन इस सोलर सिस्टम में तो फिर बात में हमारे जो बचने के चांसे हैं ठीक है वो यहां अर्थ पर नहीं होंगे वो हमारे होंगे फेर नून आफ जुक्टर उस पर बेतर चांस होंगे अर्थ पर बचने की चांस कम रहे हैं तो यह हमें ऐसे पढ़ना था ठीक है अब इसको जब आपने पढ़ा तो आपको समझ में आवगा पर नहीं कि इसको पढ़ने के लिए हमें दो चीजे चाहिए होती है मतलब एक तो पढ़ना आना चाहिए वह तो हाई बेसिक सी बात एक तो हमें जो grammar के sentence के structure सुदने को clear होने चाहिए कौन सी objective phrase है कौन सी objective clause है तो मीनिंग अच्छा निकाल सकते है अगर हमें वह formation of the sentence structure of the sentence को समझने में दिक्कत होती हो हमें एक नहीं दान पाएं कि subject क्या predicate क्या है objective क्या है adverb क्यों है कौन phrase है कौन clause है कौन किसका description यह जानी ना पाएं तो होच पोच हो जाएगा तो आपका दिमाग उस process को उस information को process नहीं कर पाएगा comprehend नहीं कर पाएगा comprehend नहीं कर पाएगा तो रिटेंट भी नहीं कर जाएगा तो पड़ोगे भूल जाओगे मतलब ऐसे हो जाएगा तो एक तो जो formation sentence के structure होता है उसकी हमें clarity होनी चाहिए यह phrase, clause, subject, predicate खलाना, item काना यह सब हमें आना चाहिए ठीक है? और दूसरा जो school college में तुम लोगों नहीं चीजे पड़ी थी जोगरफ्टी से related, चाहे science से related वो भी clear होनी चाहिए तो बेहतर comprehend कर लोगे अब अगर उन दोनों में मतलब थोड़ा सा मतलब कमजोरी है कि हम sentence का structure भी identify नहीं कर पाते हैं ठीक है? हम जानी नहीं पाते हैं कि कौन subject, कौन किसका description, कौन क्या तो मुश्किल हो जाएगा पढ़के समझना और याद रखना या फिर जो basic information आप से expected होती कि basic जानकारी इतनी तो कम से कम तुम होगी अगर भो भी ना हो तुमें तो भी मुश्किल हो जाएगा अब मुझे लगता है आप लोगों ने जो पहले बढ़ाओगा उसके मुकाबले पिक्सर ज्यादा क्लियर होगी पहले से बेंतर क्लियर हो गई होगी अब आपसे अगर कोई दुवारा पूछे कि इसको पढ़के क्या समझा तो मुझे लिखता आप जाज अच्छे तरीके से डिटेल बतापा होगी तो यहीं पढ़ने का परपस है यह जो हम देडिंग सेशन साटेड़े को रखते हैं या जैसे मैं तुमसे कहता हूँ कि 7-8 की इंग्लिज की बूक्स पढ़ो तो ऐसे ही पढ़ने हैं कि जो हमने पढ़ा है वो हमें क्लियर होना है जाए कि हमने वह यह पढ़ा है और इसका मतलब यह होता है यह नहीं हमने फ़र्वनिटी करें और हम आगे भागते चलेगे पिछह क्या पढ़ाता उसका मतलब क्या था वह में कुछ नहीं पता है अब देखिए जो हमारे टेक्स है जो अब हमें इसका फिलिंस कर लिया है इसको अपने आप यह पढ़ना है ठीक है यह आप पर पास रहे गए और नहीं पर यह असाइन्मेंट ना मैं उसका कर दूंगा चैना में तो आप वहां से भी डाउनलोड कर लें तो अब ही जैसे यहां से क्लासर में पर ही होता हमार तो यह पीडिया कुसी पर ब्लोड ही होता हमार तो वहां से इसका पीडिया निकाल लेना बाद रहता है फिट से रे स्टड़ी करना दुबारा से स्टड़ी करना और बेंतर तरीके से समझ में आएगा हो जबता मैं सम्झा रहा हम कुछ ना सुन पाए और ना समझ पाए और ना समझ पाए तो प्लारा से पढ़ लेना चला अब क्या रहतने कि उससे इंप्रटन वोर्ड्स हैं यह जो प्रिक और हम ने किये हैं इनके वाँ मीनिंग डिसकस करते हैं फुरू से मॉक्यापिल जाहिए इंसिलरेट इस पुल नहीं लिए वर्ग है पार्सल स्प्रिक्वियों में लिए लिए तना हुं टेड़ मैं एंप्लूइट इंप्लूइट इंप्लूइट अओ आ है मैं दिंख्लापिक्वियो पिर दियो कि और दूं के दे तरीके त इसका इवार्षत पिरत न यह संप्ला जाता हो सब्दसा कं अ आ तक लगवल एंप्लूइश होर्ग गाल राम यूज़्य वैसे लिकिन गोड़न अ है व्रूज़ियो पार्सितर इंप्लोड़िय मतले हमने पड़ा इसमेर इसका ऐःदिक्टिवी रोब मेरिस का इढिक्टिवाथ है इसका बैदिटिव इस पैदिले डिया अंगे उसके अग्या उसके आतब के अग्या तरफ पॉल अप्न घर हो गया कुन के पाल अने यृट किरीग एड़ेट डाओन नाय विरूट में बहुता है वर्ड में रोता है मेंुसर सब्रक्र कर ़ुक होता है है इंट्रीविनी इंट्रीविनी यह टेको अगरप आपका कि रॅरला के छुए मिरला में यह क्लाक्स टतुरा में सबस्क्राइब कि αναभल भूइत पैसेज मेंले पैसेज में हुआ उसका एन वर उसी ही, ऑफ लोठेड़ कहो हूभ हुए हुत है तो पनो कोई नहीं कर दो खूआ कर दो जो कि अज़गा करता लेका हूं बर्ड़ करें आपको आपको अगार सॉफने सब्सक्राइब करेंगों इसाना स्थाहर इसलोगशना सुभाव समया शुर्ड़ंस कि देखो एंसे नेट का मतलब बर्ड क्रिमेंट कि वैसे पर यह दो जी बोलते हैं चिनोंने एक में तीसरा लिखूंगा लेकिन इसका मेरी थोड़ा सा होता इसका मतलब पर जलाना है लेकिन इसका मतलब जला के किसी को मारते हैं इसका मतलब जला देना मतलब बाकी का मतलब जलाना होते हैं किसी उतरी है क्लिव को क्या हैं मेरी था इसका मतलब इसका मतलब निकालना इसका मतलब इसका मतलब जल कोड़ना बत्रोड़ करना इसका मतलब रहता है निशकरस निकालना मतलब करना मतलब आपने finally study करके यह अपना opinion बना दिया है तो decide हो गए, desire for हो गए, reduce हो करें, understand हो सकता है और देखो यह तो हो गया एक meaning इसका निशकरस निकालना, एक meaning इसका finish क्यों होता है कुछ ऐसा जो टेंटेटिव है मालव कुछ ऐसा जो भूरेन है अनक्रूवन है वरेन गलत लिए जैज वरेन मं लिए रिए जैज उन्प्रूवण है आजए लिए लिए हाण क्या साम हो सकता है वेरा साम दर लिए उसके बाद अगे ग्लिप्स, इसका मतनब होता है साइड, पीर, चीक है, और एक वोट ता ग्लांस, मतनब जहलक बगारे किसे चीज़ के, मतनब प्रिविव जो एक वादी जो आदा है, इस तरीके से, फिर आगे तर्बूलेंस, तर्बूलेंस का मतनब बिस्टोंगेंस, है, है, हैसिटेशन है, हैसिटेशन है, हैसिटेशन है, हैसिटेशन है, हैसिटेशन है, हैसिटेशन है, इस तर्बंस हो क्या, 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 क की turbulence का मदलब क्या, disturbance, disturbance, commotion, turmoil, chaos, at six and sevens हा, at six and sevens, जो होता है, वो additive होता है, at six and sevens, टॉआप आगया, आपने वैसे तो टॉआप तुमने देखाऊ है, जो बैसे animation वाली movies होती है, उन में होते हो झाँ, elf होते हैं, वो भी टॉआप कर जाते हैं, ठीक है, इसके बाले meaning लिखेंगे इसके, drop का मतलब क्या, small, meaning, give me a tip, और एक और word होता है, minute, यह जो word हमने लिखा था, last minute इसको में underline कर दिया है, इसको आप देखोगे तो जो time key unit होती है, और इसकी spelling same है, यह दा न, minute hour, तो जो time key unit होती है, इसको में कहता है minute, 10 minutes, ठीक है, यह है minute, जब हम इसको minute पढ़ते हैं, तब यह होता है noun, unit of time, 60 seconds, लेकिन जब यह addictive होता है, तब हम इसको पढ़ते है minute, और इसका मतलब होता है, small, minuscule, यह इसका मतलब हो गया, तो drop जो addictive होता है, तो इसका synonym यह हो जाता है, minute, speculative, unfounded, इसका भी मतलब हो गया, unfounded, थर्टिकल, अजब कुछ ऐसा जो थर्टिकल है, ठीक है, बाकि वोई उपर वाले, टैंडिलाइजिंग वाले, दुबार अबर लिखना ने जिए, तो अबर ध्यान ने जिए, बाकि वोई जो टैंडिलाइजिंग ने जिए, speculative, unfounded, unsight and indefinite, speculative date of the exam, speculative, unfounded, not certain, fallout, वो कांगे जो मुवी देखता है, ये, तो देखता है, मुवी बहुँ ज़्यादा, मिसर ने पॉसिबल 6 देगी है, कहा ना है उसका, Miss an impossible 6 देखता है, जाना है, fallout की है, एसका नाम है, miss an impossible, fallout, यही fallout, जो हमने यह आपई लिखा है, इसको अबतलब होता है side effect, अजलाब side effect, side effect जो होता है उसका effect अच्छा होता है या बुरा होता है बुरा ही होता है, जिसे दवाएं जब side effect करते हैं तो इसका अज़ोगी effect जो तो bad होता है तो fallout का मतलब यह होता है, bad is the result of something तो fallout का मतलब होता है, bad is the result, consequence, outcome, after effect, after effect और side effect जरू लिखना, जोगी exact meaning इसका हो जो होता है, side effect इसका मतलब के side effect, fallout on to side effect मतलब दूष प्रभाव इस दी में लिखना उसका अज़ोगे yield, अभी जो yield word है, इसका जो सबसे common meaning होता है, वो सो होता है, give in given का मतलब क्या होगा, surrender कर देना, quit कर देना, armand लेना, submit कर जाना, relent कर जाना, में इसका meaning होता है, I will not yield in any condition, इसका जो जुख जाना, अच्छा, लेकिन जो हमारा पैसे है, इसमें इसका यवाला meaning नहीं जुआ, इसमें इसका जो दूसरा meaning होता है, जो less common है, मतलब ज्यादा common meaning नहीं, लेकिन what did you use? Why, produce? His efforts needed no results, जयादा मारे किसी परसन ने कोई कोई कोशिच की, ठीक है? लेकिन उसकी कोशिच से उसको परणाप नहीं जिला, मतलब उसकी कोशिच से उसको परणाम नहीं जिला, मतलब उसकी कोई कोई पड़िच नहीं किया, तो हम कहा देंगे, his efforts needed no visit, ठीक है? और हार मलेना जोता है, वो बाद वाले मीनिग है वो हमारे स्पैसेज में था, बाकी होता है यह कि द्याने ना, और यह में में मीनिग होता है इसका है, ज्याद है common meaning यह है इंक्रिविंग, इंक्रिविंग का मतलब something which arouses your curiosity, ठीक है, जो आपकी curiosity को जड़ा दे, तो एक का curious रिख से, curious को अधिक होता है, something which is curious, मतलब कुछ ऐसी, curious का यूज हम करते है, person को भी describe करने के लिए जिसमे curiosity होती है, और curious का यूज हम करते है, किसी ऐसे object को जो की strength हो, जिसकी ब संचे वाँ बार वोकें एपन के लिए, के आपकी direction को जाएचे सुनातर ईएन यूज है, आख़छतने के लिए। सुचने के लिए क्यों सोचने के लिए जातने के लिए भी जो जाने इस्तों इक थासे को पिक करना है अधिर ओकए बीज सकते हो एधिकर आसे सो अच्छब करते आप सोछने समय यह ले मफ्टों तो है इनधीर इंट्रिग कर।्स्जीन अच्छेकर क्रम्बल करना टिक है एक तरह के से एंड हो जाना जो टुस्म करें देना तो यहां पर याब जादे अब आज्य साफ यह ना है.. K-N-N-I-H-I-L-A-T-E बाकि अबॉलिस वो गरे भी लिख सक्टर हो जगे हो पॉपना, अबॉलिस वो गरे भी लिख सक्टर अबॉलिट करदा है वाद अबॉलिस करदा है fate destiny luck chance fortune fortune यह होगे इसके यह तो होगे इसके जनल में नहीं इसके अलावा fate का यूज मन्दब end में हो सकता है fate का मन्दब end doom the fate of this planet Ragnorak movie देगी किसे नहीं तो लोगी देगी होगी बोलोगी देगी हाँ, बोलोगी यह होगी travel तो पो जो तया हिरत Your Reignorak के है नहीं, पोल multip अश्चार मोsho्ड Wiram अश्चार मो odd अश्चार किसे नहीं गवा मोट रच्देख्व अश्चार पहन चतो है पुल डेमन को कहता है राग्णरका? अजो अपरियने बड़ी गविश्राणी वह? गविश्राणी जो मदलब करीविया था कि अंथ हो इसी लिगा हाँ राग्णरक भविश्राणी मतलब उसका जो प्लैनेट है एसगार्ड उसका अंथ और योज़ नमन होता है, यहां ते सवास्वाहों होता है यूश्थ है? टेक है, तो फेट छोंद वहाँ है नॉम अनॉम यह तुम्णारा इसक्तमारा इस चौरणा करना क्या क्या ओरो थो डॉर्ट, टोलरेट करना, बेर करना, लॉसक्तमार दो नॉम, सब्सक्तम थांकर आफलाए नॉम है कुछ experience करना मतलब भुगतना एक तरीके से he endured much sufferings there ठीक है तो indoor करना मतलब बर्दास्ट करना और एक मतलब और इंडूर करना अब यहां ध्यान देना यह लास्ट वह और नहीं है फ्सेकेंड वर्व है इसका उंदर चलना वो आन ठीक है कि गौन पंटीनों पंटीनों पेज्ट जो हमने आपके लास्ट वर्ड लिखा है ध्यान रखना यह यह गेटर्मिनर नहीं है यह लास्ट यहां पर वर्म है और उसका उदर चलना है, it will not last long, जैसे बुछ लीज है, हमने देखा कि टिकाउ नहीं है, यह जल्ली खताम हो जागा बहुत दिस चले रहेंगी, तो हम उसको ऐसे कह सकते है, it will not last long, तो last long जै चलना, तो चलना, तो चलने यह words हो गया है, now turn over the face, यह task 1 और task 3 पहले है, task 3 में एक काम कीज़े, पहले थोड़ा अपना दिमा लूज कर लो, क्या करना है वो तुम्हें समझ में आगया होगा, बागी पर बता भी रहता हूं, देखिये, यहां पर आपको किछ इन फ्रेजल वर्वस को पढ़िए, इनको समझीए, और फिर देखिये, जो दियेगे sentences हैं, इन फ्रेजल वर्वस का उनमें यूज करना है, एक फ्रेजल वर्व एक ही बार यूज होगा, मतलब कहने का यह कि जितने questions हैं, उतने options हैं, spare में कुछ है नहीं, तो अपने ध्यान झासे लुसका नहीं को थी एक डल मतों को समझीए बार ग्यान फिर एला इन फ्रेजल वर्वस को बार में यूज होगा। लुट कर दो दो में आपने हैं झाल झाल कि अब एक काम करो पहले कोड़ में इसके मीनिस पता रहता हूं फिर तो में थोड़ा साही कि पता लगाना असाम रहेगा कि कौन साफ देगा और किस कुर्शन में इसके मीनिंगी पर समझेश्ट अ रहने इसको का मतलब तुमी सदनली मतलब अनेक्सपेक्टेटली कोई परसन है उसको अचानक से कहीं पर मिल जाना टकरा जाना परेंदाओं करना किसी कीज़ को तुमोर्ट ने किसी कीज़ को नोट कर ले कि लेका में उसके लाए कर दाए कर दाथ के अधिक लिटाओं अपने जरुटकों के लिए पास पहुंचेगा मदद के लिए कि सब्सक्राइब को रहा है तो कम अपने जरुटकों के लिए मदद के लिए किसी भी डिपेंड करना उसके पास जाना मदद के लिए ठीक है हाव दिश्केश का अनग्जटल ही किसी चीज पाजाना है किसी परसं से मिल जाना करना, I came across a back there, look up to, यह बहुन पार प्टीकम आता रहता है, look up की, look up का मतलब उत्द रिगार्ड, admire, किसी को रिगार्ड करना, admire करना, पूतब बिल का मतलब पते है कुछ पॉलरेट जो भी हम पढ़ रहे थे इंग बेवा सब्टाइब का मतलब ने परदास करना जेयं गर्ड़ा और इस्टेंड और ना मतलब किसी के पक्स में ख़ड़ा होना अलग होता है वह होता है stand up for, stand up for का मददर किसी चीज़ को अपना समर्थन देना और stand up against का मददर उसका विरोज करना, यह stand up for नहीं है केवल stand for है, stand for का मददर represent करना ठीक है, stand for का मददर किसी चीज़ को represent करना, उसका substitute होना चलो, अब मीनिंग समझ में आगे हो जिल्दी से हो जाएगा, अब यह planks फिर से एक बार पढ़ो और देखो कौन सा फ्रेजर लोल किसमे यूज़ करना, अपने आप पर इस्टर नेला, pen, लिखता नहीं है, लिखने क्या अदर चाल ने, तो पॉप मार पढ़ाएगी झाल जाएगी झाल ने आप लोल झाल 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 कर लिए पढ़ें किये तुम्हें नेखो आजो अब पढ़ते हैं सबसे पहले में लिखा हुआ है माई अंकल इस अच्छा गूड परसन कि मेरे अंकल इतने अच्छे बेखती है that everyone in our family dancing यह कौन सा मतलब हुआ अच्छा आजमी होता तो सब उसी को भी depend करते हैं ऐसा तरही है depend करने का अच्छे मुद्व उसे मतलब नहीं है regard करना मतलब अच्छा आजमी होता तो अच्छा आजमी होता तो सब उसको regard करते है ठीक है तो इसमें आजागा looks up to that everyone in our family looks up to him looks up to him का उनकर रिगार्ट है यह सब उसको रिगार्ट करते हैं एड्मायर करते हैं क्योंकि वो अच्छे है यह नहीं क्या सूचके fallback on तो नहीं क्या सूचके बोला तो पे अच्छा आजमी हो जब रोज पूरी करने में सक्षम हो या ना हो लेकिन यह नहीं क्या सब्सक्राइब करने हैं यह तो कोई लाजिक नहीं हो ना कहां का रोड़ अ अगला देखा एक चाल्ड शुड्ड है वान ओल्डर चाहिए हम क्या रहे हैं कि हर एक बच्चे का एक कम से कम उससे बड़ा चाहिए ठीक है अगला जैनल मित्य। अगला गजुड़ यह प्रएखिए टीक है कि यह भाध धी कोश्ष्ट जोँग आगे आंसर लिखा बाद है कि लिखे ना उसके बाद है है कि टो यहां से दिन के फोर है कि अ शिस का श्रेकर कन रहे दाए तृ औलुट टो मतलब को ढौई राइट जाएगा, ठीक है हाँ, everything से पहले राइट जाएगा और बात में जाएगा, his students write everything down, write everything down, note कर लेना, then note everything, it was hard for him to dash the boat because she was feeling a little sick when they reached the dock, get off, get off, उतरना, बोट से उतरना, ठीक है, जब दॉक पे उनकी पहुंची होगी now, ठीक है, तो उसको बोट से उतरा नहीं जा रहा me, this is, तुम लोगों से तबपी किसमी और बोट में मुका मिल मीज़ने जएगा, क्सको मिला, तुझा कहां मिलीके पर अच्टा बेरर, को जाता है गाह कर दाता एकिसका, between. नदी किना रहे हैं कौन सी नदी गहाँ आगे गंगा जी के किना रहे इना नम आधे को हैंधा है कहा है तरह को तरह हुआ इतिक हमारे पॉदी गंगा जी है एक टिक है जब बारा आते ना तो जितनी दूर तक देख आऋं बस पानी सबिए जीदे दूर तक निजर जाएगी पानी के लाओ और कुछ नहीं दा होओ अब K j hence 8 पहीं किसवर Adams अफ तो नहीं आ ल geschयुने नर्ट है लेकिन फीर आए नहीं हमारी दटब नहीं कुछ रहर कि जिए आप नचाहिया काम भेज है? क्या? काम भेज रहता संप बट वर्चप पर लोग के सां जायर कर दो हरदोईटिक है मैं अपलाँ में उचेया से पहले हरदोईटिक है मैं भाझ कि लगते है चलो अगे लिए पैजा तो यह हो गया कौन सा हो गया? 6 हो गया अब 6 पे आते हैं, this is such a big city, कि इतना बड़ा साहर है, I am always amazed when I dash someone I know on the street. Run into, run into, run into, run into, लिखना इन तो भीरो come across दिक्कत कर देगा, तो और भी उसकरना परेगा. तो हम कहारे हैं कि इतना बड़ा साहर है, I am always amazed कि मुझे बड़ा आस्चर होता है, when I dash someone, run into someone I know on the street. क्यों इसको आस्चर क्यों होता है, यह कह रहा है कि जैसे जब कुछी मुझे जान पेचान का person कहीं गलीव, अगर मैं street, road पर मिल जाता है, तो मैं आस्चर क्यों जाता हूं, क्यों जान पेचान का आदमी मिलने से क्यों इसको आस्चर जाता है, क्यों इसको आस्चर इतना बड सब्सक्राइब करना पर दास करना पर तोलेट करना पड़ता है ठीक है पट यह बहुत जरूरी है कि हम ज्यादा इस्ट्रेस ना मदद लेए उस्ट्रेस के ज्यादा इस्ट्रेस ना हो जाए अग्या देखो करना इस्ट्रेस ना हो जाता है कि आज सुबह इतना जट्रवाजी में था हैं तो इसमादी को जाता है अपनी जाता आपनी जैकेगा कि अपनी जैकेट पहने बगए इन जल्दवाजी में चलागी वो मूवी नहीं है ठीडियर उसमें वो राजु रस्तो भी होता है जब उसको फरान वो फोन गरता है ठीक है तो वो बिना पैंस के बाग जाता है ऐसे ही नहीं होता है मूवी अच्छी दिवाज है वो तो समनी देखते हैं लुख सब्सक्राइब करते हैं कितना चड़ाई लोग ता कितना अच्छा गाना था आँसे अच्छी मूवी यह हो मुद्द उस समय आमिर खान की तेचार पीजाए वह बज़बी थि सब एक के बाद एक अच्छे थे हैं तारह जमी पर इक लेट उससे पहले आई थे रंदे बसंती सबसे पहले हुए वहाँ सर पर शुभा दर्धी बध बॉड़ जम होगे देक हैं उसके आद न तारह जमी पर है तारह जब पर उससी रोम इती है इसी रोम में थि लेकिन वह अ वो भूजपुरी लोगों ने बनाई वेजनी मूवी के रिलमेंट उसका नाम बरिए टकला का बदला अज़ कायगा नहीं देखिए तुल आज हैगा पत्की तो भूजपुरी न क्या बुराई है अपने तो भाई वैन है भूजपुरी देखो उनकी फिल्लों है एक ने है वो इंगलिष मोवी है क्रिस्टो mere nolyn की मिमिंटो उसके रिमेक है वह वाजपुरी लोगोंने उसका नाम रख दिया आदमी खावेवाला सपवा और उसका बनाएगा नम निशन इंपस्वेल का तो मिशन इंपस्वेल इन नम रखे इना उपाई बेर इन इंपना तो आए उसका ए। जो गठे इना ऊपाई ए बाबा वो जो हम बात करें ने सीरियस नोट पर बात हो रही थी इस लल्डू ने वो कजने की राधियर के सो डिरेल कर दिया तो जैसे वो रखते बसंती बड़ी के जब मोवी थी लगान है और वो एक रितिक रोसन की आई थी वो जो आस्तोस गोवारी कर नहीं वो भी बनाई थी अब बनाते पीरे ड्रमा मोगी है एक अवसे को लेकर वी बनाई थी और जो उदर कोई चिपको आन दो ना साय यह नहीं कुछ ऐसे ही था मतलो उसके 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 नहीं बनाई थी एक इवेंट वाता हिस्ट्री में बंगलादेश के कोई इवेंट था हिस्ट्री को उस तो लेकर अभी सेक्वल चंगोली करो नहीं थी खेले मिजांस है तो वो आसको उसको बार करें मतलब पिरे ड्रमा मोवी बनाता तो लगान तो इतनी गजा बनाती और मोहन जनारो रिती रोचन के मुवी अगर कम लोगो ने देखी हो अगर देखते हो फिस अगे गुजारी से देखिया है किसने देखी गुजारी से तूने गाहा देख़ी पे यूटूपर इंटेंस एक्टिंग देखनी है ना यह मतलब ट्रामा रामा न्याटक बाजी नहीं ठीक है कि इ यह नहीं देखने हैं मतलब एक्टिंग आर्ट देखना चाहँ हो तो गुजारे सुरील से होगी उसमें रितिक रोशन है और एसुरे राय है दोनों भी बहुत जा देगा जब एक और उसी टाइप एक और मुवी है रेंपोर्ट वो भी तुम लोगों नहीं देख जोगी क्या अगर आर्ट आप पसंद कर तो सिनेमा का मतलब आर्ट समझते हो ठीक है तब तो यह मुवी बड़ी पसंद आएंगे कुजारे से है रेंपोर्ट है ठीक है और अगर सिनेमा का मतलब मनते हो डायलोग्स, कॉमेडी, भाई, भाई जान, ठीक है हमके मतलब किसी के फैन हो किसी पैटिकलफ पके की नहीं है तो हम यहेद fundamental प्रोप। जो तो फिर नहीं टेख लेकिन अगर आट के फैन हो के हम मुवी आइपके झाल के लिए घेखते है तो यह मुखी वड़ी हो लेकिन मुझे लगता है कि जो अगनीपत इसने वनाई किया नवृतिक रोशन गिया वो अमिताब बाले से भी अच्छी बन दी नहीं तो अरे में तुवारा उतने इच्छी बनती नहीं लेकिन बड़ी इंटेंस एक्टिंगर दी और उसी जब मोहन जदार परवादी नाथ मार दिया फिर प्रफेसमें डिरेल कर दे फिर वापत आते हैं रंग्दे बसंती गातने कौन सी तारे जामिल पर और ये त्री इडियर्स उसके बाद में एक और भी अच्छी मोवी अरे ये नहीं देवी दर्तांगो लेकर वो बबाले नहीं है वो भी अच्छी मोवी थे अब लोगों तो भीवात ढूरी लेते हैं कुछने को बढ़ी लेते हैं जिसको पना चमकाना होता है ठीक है वो भी बड़ी गज़ब मोवी और ये चार मोवी हैसी जो देख कंझेशम मैसेश का नवी करती है मतब मोवी देखोगे तो आर्ट आट अंचुरूं ए सबर्डेकसर दिर्क्टर अच्छा ही। फिर्टे मुविग कांगी बड़ें अच्छा थे हुल्ग है। टॉम हैंग से देखिया, वो तनी इच्छी तो नहीं बनेगी, वॉलीवूड में तो नहीं बना सकते है, कोई बना सकते है चलो आते हैं बागवा तनी कॉर्शन पर क्वर्शन नम्बर नाइन शी वो लेट अगेन इसी चलो हैं, maybe他們 क्या आएन कॉम्ड़ नँड़े, अगेक वो नहीं बना सकते हैं अब हम कह자를 है की फिर से लेट आयी छी अगेल है का वो अट जा एसा हुआ कि वो लेट है टॉन 10 10 20 14 है, thrift store today. Come across. Come across, come on the find. Accidentally किसी चीज़ का मिल जाने कि तुम पा जाने, ठीक है, चानल से. तो इसमां जाएगा, come across. Thrift का मतलर क्यों हो, come across करें. हाँ, came across लिखना, sorry, came across, past indefinite dance में लिखना रुको. Thrift store क्या होता हुआ? तुम लोगों के स्लेवस में भी आता है, इंटोनेम सिननेम में, thrifty. 50 होता है, thrifty का मतलर क्या आता है? Frugal, thrifty का मतलर तो frugal. Myth way, myth way हिंदी का वर्ड होता है, साहत मैं नहीं समझ में आओगा. Myth way का मतलब होता है? Economical. मतलब जितना जरूरी है, जरूरत के साहते है, thrifty है, frugal है, एक और और होता है आपका क्या नाम में. Economically मतलब मतलब में टर्म है, तो thrifty है, economical है, frugal है. माईजर नहीं होता है, माईजर आज़र नहीं का चर्च करता है, टिक है, माईजर तो ऐसा परसपर ज़िए जरूरत के साहते हैं, का जरूरत जहाता है. तो बच्चे खाना आने राट्टो डिनर टेबल पर बैठे हैं तो उसने बच्चों के गॉफर दिया कि जो आज राट्टो डिनर नहीं करेंगा उसको में 10 रुपर दूपान तो बच्चों ने सोच राट्टो डिनर दिया कि खाना घाले तो उन्हें खाना पर मिली जाएगा कली जिक है और यह गजूँज है मारा बाप पैसे दो दुपार देगा नहीं आज पता इसको दिवान कि आ गया तो अनुन ने का पैसे ले ले लिखते हैं अब राट को पॉंसर में खेलना को उतना राट को भूब लेगे कि सो जाएंगी तो अनुन ने का पुझा हमें पैसे दे लो तो जो भी उसके चार मात बच्चे रहे हो अनुन ने पने पैसे ले ले लिखो इसले कि अपने जाके सोगे ठीक है सबै उठे है एक स्कूल के लिए तयार हो एक हाना लाने अन्याइन अब वो कह रहा जो पैसे बापन देगा उसको ब्रेफादु माना अब वो कह रहा है बच्चे आगे खाना खाने सुबे टेवल पे तो उसने का रुच्छ रात को तुछ रुपे दें तो जो बापस बेगा उसको खाना मिलेगा सब्सक्राइब तो यह रहो था कंजूस तो लेली हम ऐसे वापस अरे टाइम का खाना बचाले बच्चों का बच्चे सुज़ रहे हमोसी हार गो उनका बाप निकला यह गोर था कंजूस वो पांचे बेडिन उसकी मंजिल की बीडिंग होगी तो उपर टैरस कगूस पेड़ प कंजूस अब नीचे नीचे फर्स फ्लोर पे उसकी बाइफ लोती हुँ खाना बना रहे थी ठीक बालकनी साइट में की चन रहा होगा तो पाइफ पो उसने तो बिल्ते बुलने बता जेगे आज मेरा मत बनाना जी का उसको पता था में बचूंगा तो होई नहीं खाना बन कंजूस अब क्या हम करो तेखो मेरा मन नहीं रहा है यह तो यह रख लो यह आपके आट क्यूस्टन्स हैं यह मैं अगले असाइइन्में पर जो साइगे का उसमें इंक्लूट कर तो इनको तब ही सम्झाओंगा ठीक है तो आज का वस्ते साब आपके अगले असाइन्मेंट अगले श्याएजिट होगो जोलता है इक आपके अपटिशे है इनको फारिक हम इसको आपके अपके इनको पातो यह तूप्र अप्लोट करें यह तो बदूट करें गया नियुक्त गाले अपके अफलोट सेया ने मेरत मुझे तो तो पर लोड़ोड करेंको